तो गाइस जैसा कि आप जानते हैं, पिछले दो दिनों से वीर दास का जो कंट्रोवर्सी वाला टॉपिक है, वो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग चल रहा है। हर जगह सोशल मीडिया पर अगर आप देखोगे तो उनकी ही बात की जा रही है। बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ ने उनके ऊपर you can say FIR तक लॉन्च करवा दी है। बीजेपी के बहुत सारे लीडर्स ने एफआईआर लॉन्च करवाई है। कांग्रेस के बहुत सारे लीडर्स ने एफआईआर लॉन्च करवाई है और बहुत सारे लोग उनके खिलाफ गुस्सा भी हैं। खैर, इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं वीर दास के बारे में आपको कुछ बता देना चाहता हूँ। वीर दास एक नॉर्मल स्टैंड अप कॉमेडियन है, जो अपनी बहुत सी कॉमेडी इंग्लिश में करते हैं and you can say Mumbai, Delhi में उन्होंने बहुत सारे शोज़ भी ऑर्गेनाइज किए हैं। साथ ही साथ में एक आधा मूवीज़ में भी आपको उनका रोल देखने को मिल जाएगा। तो एक्चुअली हुआ यूँ कि कुछ दिनों पहले वो जब वर्ल्ड टूर पे गए थे यूएस में और वहाँ पर जाके उन्होंने एक स्टैंड अप कॉमेडी करके एक शो ऑर्गेनाइज किया और उस शो के अंदर उन्होंने कुछ इस तरीके की बातें कर दी जहाँ पर इंडिया की पूरी तरीके से इमेज को टार्निश किया गया। जी हाँ मैंने भी इस वीडियो को पूरी तरीके से एनालाइज किया, पूरी तरीके से देखा, तब मुझे जाके कहीं ना कहीं लगा कि उनका जो तरीका तो वो पूरी तरीके से गलत था। अब उन्होंने जाने अनजाने में किया या जानबूझ कर किया, इस पर मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन जो भी किया था ये सबसे बड़ी उनकी गलती थी। और कह सकते हैं कि इससे इंडिया को क्या असर होगा, तो इससे इंडिया का एक बहुत बुरा इमेज बनने वाला है पूरी दुनिया के अंदर, जो कि बन चुका है। आपने हाल में ही प्रियंका चोपड़ा के एक इंटरव्यू में सुना था, जहां पर प्रियंका चोपड़ा ने साफ कहा था कि उन्हें रेसिज्म फेस करना पड़ा था जब you can say वो हॉलीवुड मूवीज के लिए जाती थी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका या यूके के अंदर, तब उन्हें इस टाइप की रेसिज्म फेस फेस करने को मिलती थी, जहां पर उन्हें साफ एक बार तो कहा गया था why don't you go back to India and get gang rape over there, right. तो इस तरीके की इमेजेस, मतलब पहले से ही वेस्टर्न वर्ल्ड्स ने, वेस्टर्न कल्चर ने इस तरीके की इमेजेस इंडिया के बारे में बना के रखी है कि इंडिया एक सपेरों का देश है, इंडिया तो you can say लुटेरों का देश है और ये देश कैसे एग्जिस्ट कर सकता है। लेकिन तो भी आज इंडिया एग्जिस्ट कर रहा है। इंडिया इस तरीके वर्ल्ड की फिफ्थ लार्जेस्ट इकॉनमी है और आप ऐसे देश की इमेज को जाके बाहर पे ख़राब करोगे तो ये अच्छा नहीं होता। एक्चुअली उन्होंने कमेंट में ऐसा कुछ कह दिया कि मैं टू इंडियंस, ठीक है, टू इंडियंस उनके टॉपिक का नाम था, और उन्होंने उसके अंदर ऐसा कुछ बातें कहा कि मैं उस देश से आता हूँ जहाँ पर दिन को औरतों को पूजा जाता है, देवी के रूप में पूजा जाता है और रात को उनके साथ गैंग रेप होता है। देखिए, ये बात आपको कहीं ना कहीं आपको मन में लग रही हो कि हाँ ये बात तो सही है, होता है इंडिया में, लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं होता है जैसा कि आपको लगता है या मुझे लग रहा है या पूरी दुनिया को ऐसा लग रहा है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। आप 0.01% लोगों के लिए पूरे देश को बदनाम नहीं कर सकते हो, पूरे देश के बारे में, देश की इमेज को टारगेट नहीं कर सकते हो, राइट। हम जानते हैं कि देश में होती हैं ये सारी चीज़ें, एग्जिस्ट करती हैं, <clears throat> बुराइयां हर देश के अंदर है। कोई इस दुनिया के एक देश में जो आप उठा के दिखा दीजिए जहाँ पर पिछले सालों के अंदर एक भी रेप केसेस नहीं हुआ है। ऐसा दुनिया का कोई देश नहीं है जहाँ पर रेप केसेस नहीं होते हैं, जहाँ जहाँ पर क्राइम नहीं होता है। मैं इसका मतलब ये नहीं कह रहा हूँ कि कंपेयर कर रहा हूँ कि हाँ हमारे देश में भी रेप केसेस होते हैं क्योंकि बाहर के देशों में हो रहे हैं। जी नहीं, मैं कंपेयर नहीं करना चाहता हूँ। मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि देश के अंदर हर देश की समस्या है, लेकिन उस समस्या का हल आप और हम बैठ कर निकाल सकते हैं, आप और हम बात कर कर निकाल सकते हैं, हम डिस्कस कर सकते हैं कि गवर्नमेंट ने जो लॉस बनाया है उस लॉस के अंदर और क्या चेंजेस करना चाहिए कि ताकि you can say इस तरीके की घटना हमारे देश के अंदर ना घटित हो।
लेकिन आप सीधे दूसरों के देश में जाके और इस तरीके के भाषण देते हो, एक ओपन मन से इस तरीके की बात करते हो कि मैं उस देश से आता हूँ जहाँ पर you can say देवियों की तरह औरतों को दिन में पूजा जाता है और रात को you can say उनका भक्षण किया जाता है, उनका रेप किया जाता है। तो कहीं ना कहीं ये इंडिया की इमेज को बहुत ही ज़्यादा टार्निश करता है, बहुत ही ज़्यादा एक बुरा इम्पैक्ट डालता है इंडिया की इमेज को लेकर। देखिए, हाल में बहुत सारे रिपोर्ट्स ऐसे छपे होंगे जहां पर आपने सुना होगा कि you can say most safe, मतलब डेंजरस कंट्री, मतलब सेफ्टी के इशू से अगर देखा जाए, वुमेन्स के पर्सपेक्टिव के इशू से देखा जाए तो इंडिया का नाम आया है, लेकिन you can say उसके साथ साथ में यूएसए का भी नाम था थर्ड नंबर पे, सेकंड नंबर पे, ऐसा बहुत सारी you can say जब रिसर्च पब्लिश होती है तो उसके अंदर आपने पढ़ा होगा। लेकिन क्या आपने कभी सुना कि you can say Donald Trump या कोई भी अमेरिकन आके यहाँ पर स्टैंड अप कॉमेडी कर रहा है और you can say America के इस तरीके की इमेज को दर्शा रहा है? अमेरिका के अंदर भी शूटआउट्स होते हैं, स्कूल शूटआउट्स तो एक आम बात है अमेरिका के अंदर, जहां पर आपने देखा होगा। लेकिन क्या कोई स्टैंड अप कॉमेडियन आके यहाँ पर ये बात कर सकता है कि नहीं, हमारे देश तो हम हम ऐसे देश से आते हैं जहां पर you can say democracy की बात होती है और बच्चे शूट आउट करते हैं? तो इस तरीके की बातें कोई भी अमेरिकन नहीं करेगा या कोई भी देश का पढ़ा लिखा इंसान कोई भी इस तरीके की बातों को नहीं कर सकता है, क्योंकि उसे पता है कि इससे आप सिर्फ देश की इमेज को बर्बाद नहीं कर रहे हो बल्कि दूसरों का फ्यूचर भी बर्बाद कर रहे हो। आप उस इंडियंस की फ्यूचर बर्बाद कर रहे हो जो विदेशों में जाकर रहते हैं, क्योंकि वैसे भी इंडिया के प्रति लोगों की जो मेंटालिटी है वो एकदम से स्टेरियोटाइप की बनी हुई है, राइट, कि ये ऐसे देश से आते हैं कि यहाँ पर सेफ नहीं है, ये इंडिया एक सेफ देश नहीं है, क्योंकि हमारी इमेज को कुछ इस तरीके से दिखाया ही जाता है कि you can say, जैसे फॉर एग्जांपल आप नॉर्थ इंडियंस को देख लो, अब अगर आप बोलोगे you belong to Bihar, you belong to Uttar Pradesh, तो लोगों का ऐसा मेंटालिटी में ही आता है कि अरे यहाँ ये मजदूर होगा, राइट। तो इसी तरीके की इमेज कहीं ना कहीं बना दी गई है इंडिया की भी कि हाँ ये सेफ कंट्री नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि इस इशू पर, इस सेंसिटिव इशू को लेकर इन्हें इस तरीके की बात नहीं करनी चाहिए था अमेरिका में जाकर। और गलती तो हो चुकी है, अब गलती को सुधारने में सुधारने का कोई मौका नहीं है। अब क्या कर सकते हो आप, आपने गलती कर दी, बहुत बड़ी गलती है ये। और पर्सनली मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं you can say, अब मैं नहीं जानता गवर्नमेंट इनके खिलाफ क्या एक्शन लेगी, लेकिन यस एक्शन होना चाहिए, क्योंकि अगर एक्शन अभी नहीं होगा तो फिर कल जाके कोई दूसरा कॉमेडियन उठेगा, फिर जाके ये बात करेगा। कोई भी उठता है, कोई भी बात करता है कि मेरी पत्नी, कुछ साल कुछ सालों पहले आपने आमिर खान का भी इंटरव्यू सुना होगा, उसके अंदर उन्होंने बात कर दी कि मेरी पत्नी सेफ फील नहीं करती इंडिया के अंदर, इंडिया में उनको डर लगता है। भैया मुझे ये बताइए कि आप इस देश से इतने बड़े स्टैंड अप कॉमेडियन बनते हो, इतने बड़े you can say actor बनते हो, शोहरत कमाते हो, पैसा कमाते हो, नाम कमाते हो, फेम कमाते हो, और फिर आप कहते हो कि इस देश में सेफ नहीं लगता है, तो आपको फिर पैसे कमाते टाइम आपको कैसे सेफ फील हो रहा था? नहीं, मुझे ये बताइए कि जब आपको पॉपुलैरिटी मिल रही थी तो उस टाइम क्या आपको अनसेफ फील नहीं हो रहा था? उस टाइम भी अनसेफ फील होना चाहिए था ना, तो उस टाइम क्यों नहीं हुआ? मैं मतलब बात समझ में नहीं आती है कि जब आप इंडिया में रहते हो, जब यहाँ का खाते हो, जब यहाँ का सारी चीज़ें करते हो, तब आपको सब अच्छा लगता है, लेकिन जब आप पैसे ज़्यादा कमाने लगते हो तो आपको you can say India बुरा लगने लगता है, आपको दे बाहर का देश ज़्यादा अच्छा लगने लगता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इंडिया के अंदर बुराई नहीं है या इंडिया के लूपहोल्स को नहीं दिखाना चाहिए, लूपहोल्स को आप दिखाओ, लेकिन देश के अंदर बात करो ना, सही बात है। अगर देश की प्रॉब्लम है तो देश के अंदर बात करिए, देश के अंदर उस प्रॉब्लम को अगर सॉल्व हम कर सकते हैं तो क्यों ना बात की जाए, ठीक है। घर का अगर कोई झगड़ा होता है, आपके माँ बाप के बीच में कोई झगड़ा होता है, भाई बहन के बीच में झगड़ा होता है, तो हम पूरे मोहल्ले में जाके झगड़ा उसका प्रचार नहीं करते हैं ना। पहले हम कोशिश करते हैं कि उस झगड़े को किस तरीके से सॉल्व किया जाए, राइट। अगर कोई वे है तो उससे सॉल्यूशन निकाला जाए, तब जाके बात करेंगे। और बात भी कहाँ करेंगे, you can say authority के पास, हम पुलिस के पास जाते हैं ना भैया, कि हम you can say ऐसे मंच पर खड़े हो जाते हैं और भाषण देते हैं कि नहीं मेरे घर में इस तरीके की चीज़ें हो रही हैं, आइए बचाइए मुझे, मैं सेफ फील नहीं कर रहा हूँ। तो ये गलत है और ऐसी बेवकूफ़ी तो कोई नहीं करेगा। तो उन्होंने एक तरीके से अब क्या कह सकते हैं, बहुत बड़ी बेवकूफ़ी करी है और इसका परिणाम हम सभी इंडियंस को भुगतना पड़ेगा, क्योंकि अपकमिंग डेज के अंदर ये बहुत ट्रेंडिंग टॉपिक रहने वाला है। एंड uh, बस यही कहना चाहूँगा कि जो भी इस तरीके की हरकत करता है, मेरी रिक्वेस्ट है इंडियन गवर्नमेंट से, इन पर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाए, जो भी हो, चाहे बॉलीवुड के सेलिब्रिटी हो चाहे कोई भी हो। देखो, आप इस तरीके से किसी की इमेज को टार्निश नहीं कर सकते हो, इंडिया की इमेज को टार्निश नहीं कर सकते हो, क्योंकि आप इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे थे। अगर आपने किसी एक दो बंदे के बारे में बोला रहता बात हम मान लेते, लेकिन आपने सीधे एक देश को टारगेट कर दिया तो कहीं ना कहीं ये तो गलत, ये बहुत गलत बात है। ओके, ये बहुत गलत बात है। जब आपको बात ही करनी थी तो you can say बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे थे जिस पर आप बात कर सकते थे। आप टेररिज्म के टॉपिक पर बात कर देते, आप रेसिज्म के टॉपिक पर बात कर देते, आप अमेरिका गए थे, क्यों अमेरिका के रेसिज्म के बारे में आपने बात नहीं की? आप तो मिट्टू मियाँ बनने गए थे वहाँ पर, राइट। आपने मिट्टी मिट्टी बातें करके सोचा कि you can say America में मैं पॉपुलर हो जाऊंगा, हॉलीवुड में एक आधा कोई रोल मिल जाएगा, तो ये गलत था, राइट। आपने अमेरिका के सामने अगर अमेरिका के बारे में बात की रहती कि अमेरिका के अंदर जिस तरीके से इंडियंस लोग रेसिज्म फेस करते हैं, तो हमें प्राउड फील हुआ रहता कि हाँ चलो आपने अपनी बात उठाई है, राइट। लेकिन वो गट्स आपके पास नहीं थे और आपने you can say India की इमेज को टार्निश किया। सो यस, एक्शन होना चाहिए इसके खिलाफ में एंड uh, बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन होना चाहिए ताकि अगली बार अगर कोई इस तरीके की गलती करे तो सौ बार सोचे। एंड बस इतना ही कहना चाहता हूँ। आप लोगों का क्या लेन देन है, आप लोगों का क्या सोचना है, आप इसके बारे में सोचो, लेकिन थोड़ा सा डीप में ज़रूर सोचिएगा। मैंने जो बातें कही हैं उसके बारे में थोड़ा सा ज़रूर गौर करिएगा, क्योंकि जो बातें हैं वो हंड्रेड परसेंट सच बातें हैं। ओके, you can say सिर्फ ये मत सोचिए कि हाँ उसने तो बात कही बहुत सही कही, लेकिन आप एज अ देश के तौर पर सोचो, राइट। एज अ देश के तौर पर सोचो, कल आप बाहर जाते हो और अगर आपको कहेगा अच्छा आप इंडिया से आ रहे हो, रेपिस्ट, रेपिस्ट के देश से आ रहे हो आप, राइट, रेप होता है ना वहाँ पर, राइट। तो इस तरीके की अगर आपको कोई बात कहेगा तो आपको कैसा लगेगा, राइट। तो ये पूरे भारतवासियों का सवाल है, तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो तो लोगों तक पहुंचाइए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और ऐसे ही चैनल से जुड़े रहें। Thank you so much.